हेलो, मैं प्रमेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं लर्न विद Pramendra Rawat में। इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे ssc gd के previous year paper की मैथ्स। ये पेपर 11 फरवरी 2019 को पहली शिफ्ट में हुआ है। आपको क्या करना है, नोटबुक और पेन साथ में रखनी है और मेरे साथ साथ क्वेश्चन को सॉल्व करते चलना है। पहला क्वेश्चन है, यदि पांच अवलोकनों का औसत n है, इनका औसत कितना है n, फिर नए पांच अवलोकनों का औसत क्या होगा। नए अवलोकन क्या है, ये वाले हैं, ठीक है। इंग्लिश में आप खुद से पढ़ना। मुझे आप बताइए औसत बराबर क्या होता है। औसत बराबर होता है आंकड़ों का योग, आंकड़ों का योग का योग अपॉन में आंकड़ों की संख्या। अब यहाँ से आप देखिए आंकड़े क्या हैं, A one plus A two plus A three plus A four plus A five. कितने आंकड़े हैं, पाँच। अपॉन में क्या आएगा, आंकड़ों की संख्या कितनी है, पाँच, और इनका जो औसत है वो कितना है, एन है, तो यहाँ पे आएगा एन। अब यहाँ से अगर मैं इनका योग निकालूं या इनका मैं टोटल निकालूं तो A one plus A two plus A three plus A four plus A five बराबर कितना हो जाएगा, फाइव एन, ठीक है। अब आप आगे देखिए नए जो अवलोकन हैं उनका औसत अब हम निकालते हैं, ठीक है। औसत बराबर क्या होगा, नए अवलोकनों में क्या है, पहला वाला क्या है, ए वन माइनस हंड्रेड, इनका अगर मैं प्लस करूं तो प्लस में ए टू माइनस हंड्रेड, फिर प्लस में ए थ्री माइनस हंड्रेड, फिर प्लस में ए फोर माइनस हंड्रेड, फिर प्लस में ए फाइव माइनस हंड्रेड, और इनका योग अपॉन में आंकड़ों की संख्या कितनी है, कितने हैं टोटल, फाइव। अब इसको आगे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अगर मैं ऐड करूँ A one plus A two plus A three plus A four plus A five, तो A one plus A two plus A three plus A four plus A five minus में आएगा माइनस सौ, यहाँ पे एक, एक दो और एक तीन और एक चार और एक पाँच। माइनस के सौ कितने हैं, पाँच बार, इंटू में आएगा हंड्रेड, अपॉन में क्या है, फाइव। अब आप यहाँ से देखिए इसकी वैल्यू कितनी है, इस पूरे की वैल्यू कितनी है, इस पूरे की वैल्यू क्या है, फाइव एन, तो यहाँ पे आएगा फाइव एन, माइनस में है फाइव इंटू हंड्रेड, अपॉन में है फाइव। यहाँ से आप फाइव से ये वाला फाइव एक बार और ये वाला फाइव एक बार कट जाएगा, तो इनका औसत आएगा N minus hundred, option number two, ठीक है। बाकी आप इसको यहाँ से, इसका फाइव यहाँ से कॉमन ले सकते हैं और अंदर बचेगा एन एन माइनस हंड्रेड और अपॉन में क्या है फाइव, फाइव से फाइव कट गया, कितना बचा एन माइनस हंड्रेड। अगला क्वेश्चन है, यदि एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई दस रूट दो सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? इंग्लिश में आप खुद से पढ़ना। आप मुझे बताइए, ये एक स्क्वायर है, ठीक है, ये क्या होता है इसका विकर्ण या डायगोनल। तो आप मुझे बताइए स्क्वायर का डायगोनल क्या होता है? वर्ग का विकर्ण, वर्ग का विकर्ण हमको दे रखा है कितना? दस रूट दो, और वर्ग का विकर्ण होता क्या है? ए रूट टू। मान लीजिए इसकी साइड क्या है? ए, ए रूट टू बराबर कितना है? दस रूट दो, रूट टू से रूट टू कट गया तो ए की वैल्यू कितनी आई है? दस। और एक वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, इसका एरिया क्या होता है? ए स्क्वायर, यानी दस का स्क्वायर बराबर हंड्रेड, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, राजेश 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने कार्यालय जाता है और 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने घर लौटता है। यदि उसे कुल 9 घंटे लगते हैं तो उसे कार्यालय और घर के मध्य की दूरी क्या है? इंग्लिश में आप खुद से पढ़ लेना, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए उसका यहाँ पे घर है, यहाँ पे उसका होम और यहाँ पे उसका यहाँ पे क्या है? ऑफिस है, ठीक है। इसके बीच की दूरी मान लीजिए कितनी है? एक्स किलोमीटर। और यहाँ से जब वो ऑफिस जाता है घर से तो उसकी जो स्पीड होती है वो कितनी होती है? 25 किलोमीटर पर हावर। और जब वो ऑफिस से घर आता है तो उसकी स्पीड क्या होती है? 20 किलोमीटर पर हावर, ठीक है। आगे आप देखिए टाइम बराबर क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। और हमें टोटल टाइम कितना दे रखा है? टोटल टाइम हमें दे रखा है नौ हावर। तो यहाँ पे हम यहाँ से हम क्या निकालेंगे? टाइम निकालेंगे। तो टाइम बराबर क्या होगा? जब वो ऑफिस आता है तो उसका टाइम लगता है एक्स बटे पच्चीस। टोटल दूरी कितनी थी? एक्स, स्पीड कितनी है? पच्चीस। तो इतने घंटे उसको ऑफिस जाते समय लगते हैं। जब वो वापस आता है तो उस टाइम उसको टाइम लगता है, टोटल दूरी है एक्स और टाइम उसको लगता है बीस किलोमीटर। तो टोटल सॉरी बीस किलोमीटर पर आवर उसकी स्पीड है। तो टोटल टाइम कितना लगा उसको? एक्स अपॉन ट्वेंटी। अगर मैं यहाँ से इन दोनों को ऐड कर दूँ, एक्स प्लस पच्चीस प्लस में एक्स प्लस बीस, तो ये क्या हो जाएगा? उसका टोटल टाइम हो जाएगा, ठीक है, जाने का भी और आने का भी। और यहाँ पे हमें टोटल टाइम कितना दिया है? नौ घंटा। यहाँ से इनका एलसीएम आएगा हंड्रेड, पच्चीस सौ को सौ, तो यहाँ पे आएगा चार एक्स, यहाँ पे बीस पंजे सौ, तो यहाँ पे आएगा पाँच एक्स बराबर कितना है? नौ। इसको मैं अब यहाँ पे सॉल्व करूँगा, पाँच और चार नौ एक्स अपॉन में कितना है? हंड्रेड बराबर है आपका नौ, नौ से नौ कट गया, ये सौ जाएगा यहाँ पे, एक्स बराबर कितना होगा? सौ किलोमीटर, ऑप्शन नंबर फोर।
अगला क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से देखिए। एक साधारण, एक राशि साधारण ब्याज पर पाँच वर्ष में दस हज़ार छः सौ पचास रुपये और छः वर्ष में ग्यारह हज़ार छिहत्तर रुपये हो जाती है, राशि क्या होगी? आप यहाँ पे मुझे बताइए, पाँच साल में कितनी हो जाती है? दस हज़ार छः सौ पचास पाँच वर्ष में, ठीक है। और छः वर्ष में कितनी होती है? छः वर्ष में हो जाती है ग्यारह हज़ार छिहत्तर रुपये, ठीक है। अब मुझे बताइए यहाँ पे कितने का गैप है? एक साल का। इसका मतलब है इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा? एक साल का इंटरेस्ट या सिंपल इंटरेस्ट होगा या साधारण ब्याज होगा। तो इसको मैं अगर माइनस करूँ तो छः में से जीरो गया छः, सात में से पाँच गया दो और दस में से छः गया चार, तो चार सौ छब्बीस इसको क्या मिलेगा? सिंपल इंटरेस्ट मिलेगा। कब मिलेगा? एक साल में। तो एक साल का ब्याज, एक वर्ष का ब्याज का ब्याज कितना है? चार सौ छब्बीस है, ठीक है। और टोटल कितने वर्ष लगे हैं उसको पहले? पाँच वर्ष। तो पाँच वर्ष का ब्याज क्या होगा? पाँच वर्ष का ब्याज क्या हो जाएगा? पाँच गुणा चार सौ छब्बीस बराबर कितना होगा? पाँच छः का तीस, पाँच दूना दस और तीन तेरह, पाँच चौको बीस, बीस और एक इक्कीस, ठीक है। दो हज़ार एक सौ तीस रुपये उसको टोटल ब्याज मिलेगा कितने साल में? पाँच साल में। अगर मैं इस राशि में से, इस धनराशि में से इस ब्याज को माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आएगा? प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल बराबर होता है amount minus simple interest. Amount क्या था? दस हज़ार छः सौ पचास। इसमें से मैं माइनस कर दूं दो हज़ार एक सौ तीस तो आपके पास आएगा ज़ीरो, पाँच में से तीन गया दो, छः में से एक गया पाँच, और यहाँ पे आपके पास बचेगा दस में से दो गया आठ, आठ हज़ार पाँच सौ बीस रुपये उसके पास धनराशि थी। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य दो सौ बीस रुपये है और लाभ बीस प्रतिशत है तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा? इंग्लिश में आप खुद से पढ़ना। यहाँ पे क्रय मूल्य यानी सीपी आपको दे रखा है, सीपी आपको कितना दे रखा है? दो सौ रुपये, दो सौ बीस रुपये। एसपी आपको यहाँ पे फाइंड करना है। सीपी मान लीजिए कितना है? हंड्रेड है, और यहाँ पे एसपी कितना हो जाएगा? उसको प्रॉफिट कितने का हुआ? बीस का, तो एसपी कितना होगा? एक सौ बीस रुपये। यहाँ पे सौ की, सौ की वैल्यू कितनी दे रखी है? एक दो सौ बीस। तो यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? एसपी यानी एक सौ बीस की वैल्यू क्या होगी? एक सौ बीस की वैल्यू होगी दो सौ बीस बटे सौ गुणा में आएगा एक सौ बीस। एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे कट गया, बारह दूना चौबीस, बारह दूना चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ रुपये उसका एसपी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक शंकु की ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है और इसके आधार की त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है। यदि पेंटिंग की दर चौदह रुपये प्रति वर्ग सेंटीमीटर है तो बाहर से शंकु के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल को पेंट करने में कुल लागत क्या होगी? यहाँ पे आपको एक शंकु दे रखा है, ठीक है, इसकी ऊंचाई आपको दे रखी है 16 सेंटीमीटर, इसकी त्रिज्या आपको दे रखी है 30 सेंटीमीटर। आपको पता होगा इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, पाई आर एल, और यहाँ पे एल एल हम इसको कहते हैं, ठीक है, जो तिरछी ऊंचाई होती है इसको कहते हैं एल, या तिर्यक ऊंचाई को क्या कहते हैं, एल। तो एल बराबर होता है under root R square plus H square. तो आर की वैल्यू कितनी है, त्रिज्या कितनी है तीस और ऊंचाई कितनी है सोलह। तो यहाँ पे मैं रखूँगा तीस का स्क्वायर प्लस सोलह का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा तीस तीन नब्बे यानी नौ सौ प्लस सोलह का स्क्वायर यानी दो सौ छप्पन। इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँ तो ये आएगा ग्यारह छप्पन, अंडर रूट ग्यारह छप्पन। ग्यारह सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है, चौंतीस का, तो यहाँ पे आएगा चौंतीस सेंटीमीटर। तो इसकी जो तिर्यक ऊंचाई आई है वो कितनी आई है, चौंतीस सेंटीमीटर। एल बराबर कितना आया है, चौंतीस सेंटीमीटर। और इस फॉर्मूले में अब हम वैल्यू रखेंगे, ठीक है। पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात इंटू are की वैल्यू कितनी है थर्टी और एल की वैल्यू कितनी है चौंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये कर्व्ड सरफेस एरिया इसका आ गया है, ठीक है। अब इसने पूछा है यदि पेंटिंग की दर चौदह रुपये प्रति वर्ग सेंटीमीटर हो, एक सेंटीमीटर स्क्वायर का जो खर्चा है वो कितना है चौदह, लेकिन हमारे पास कितने सेंटीमीटर स्क्वायर हैं इतने, तो यहाँ पे बाईस बटे सात गुणा तीस गुणा चौंतीस गुणा में आएगा चौदह, सात से कटेगा ये दो बार, तीस दूना साठ, यहाँ पे आएगा साठ। अब मैं इन दोनों को अगर गुणा करूँ, चौंतीस गुणा साठ क्या आएगा, जीरो छः चौको चौबीस, छः तीन अट्ठारह और दो बीस, और इसको गुणा करना पड़ेगा बाईस से, तो बाईस जीरो को जीरो, बाईस चौको अट्ठासी और बाईस दूना चवालीस, तो चवालीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये का खर्चा उस पर आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्ष में एक राशि स्वयं की पाँच गुना हो जाती है, कितने वर्षों में राशि स्वयं की 125 हो जाएगी, 125 गुना हो जाएगी। इंग्लिश में आप खुद से पढ़ना।
इसका आंसर होगा तीन साल में कितना बढ़ता है, तीन साल में कितना होता है पाँच गुना, फिर अगले तीन साल में कितना होगा पाँच गुना और हो जाएगा, अगले तीन साल में कितना होगा पाँच गुना और हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं इनको इंटू करूँ तो कितना आएगा एक सौ पच्चीस, और इनको हमें क्या करना पड़ता है ऐड करना पड़ता है, ठीक है। तीन और तीन छः और तीन नौ, टोटल नौ साल में एक सौ पच्चीस गुना ये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ये था इसका सिंपल तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ इसका बेसिक। कोई राशि मान लीजिए पहले क्या थी एक्स थी, और बाद में वो क्या क्या हो गई है पाँच एक्स, अपने आप का पाँच गुना हो गई है। आपको पता है ए बराबर क्या होता है P into one plus R upon hundred की पावर टी। अब यहाँ से अमाउंट कितना हुआ पाँच एक्स बराबर पी कितना है एक्स, और यहाँ पे one plus R upon hundred की पावर कितनी है, टाइम कितना लगा है तीन साल। एक्स से एक्स कट गया, इसका मतलब पाँच की वैल्यू कितनी है one plus R upon hundred की पावर थ्री। अब इसको मुझे कितना करना है एक सौ पच्चीस गुना करना है। पहले राशि कितनी थी एक्स थी, अब कितनी करनी है एक सौ पच्चीस, तो एक्स का एक सौ एक्स यहाँ पे होगा एक सौ पच्चीस एक्स, तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस एक्स बराबर एक्स का one plus R upon hundred की पावर टी। तो एक सौ पच्चीस गुना मुझे अब इसको करना है, इससे ये कट गया। अब 125 के फैक्टर क्या होते हैं पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच यानी पाँच का क्यूब, तो इसको मैं लिखूंगा पाँच का क्यूब बराबर होगा एक धन आर बटे सौ की पावर टी। अब यहाँ पे आप देखिए पाँच की वैल्यू क्या है, पाँच की वैल्यू क्या है R plus sorry one plus R upon hundred की पावर थ्री। पाँच की वैल्यू क्या है R one plus R upon hundred की पावर थ्री, और इसकी होल पावर कितनी है थ्री है, ठीक है, बराबर क्या है one plus R upon hundred की पावर टी। अब यहाँ से इसको आप देखिए, अगर मैं इसको ब्रैकेट को हटाऊं तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा one plus R upon hundred की पावर तीन गुणा तीन कितना होगा नौ, और बराबर में क्या है one plus R upon hundred की पावर टी। तो टी की वैल्यू कितनी आ गई है नौ, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, इसका आपको एच सी एफ इसका निकालना है, ठीक है। तो टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर फाइव और थ्री की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर टू। तो यहाँ पे देखिए आप इन दोनों में जो कॉमन होगा, ठीक है, यहाँ पे टू की पावर थ्री कॉमन है और यहाँ पे टू की पावर क्या है फाइव है, तो यहाँ से मैं थ्री ले लूँगा, ठीक है। टू की पावर टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर टू में इसको लिख सकता हूँ, तो यहाँ से मैं टू की पावर थ्री कॉमन ले लूँगा, बाकी इसमें कोई भी कॉमन नहीं है, तो थ्री की पावर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। थ्री की पावर थ्री यहाँ से मैं कॉमन ले लूँगा। अगला क्वेश्चन है, एक अकेला ए छः दिनों में एक कार्य को पूरा कर सकता है और बी अकेले उसी कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकता है। ए और बी दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? ए करता है छः दिनों में, बी करता है इसको आठ दिनों में। इनका एलसीएम आएगा चौबीस, छः चौको चौबीस, इसकी एफिशिएंसी आएगी चार और आठ तिया चौबीस, इसकी एफिशिएंसी आएगी तीन। इन दोनों की एफिशिएंसी कितनी होगी? सात, और टोटल वर्क कितना है? चौबीस। चौबीस को अगर मैं सात से डिवाइड करूं तो इन दोनों का टाइम हमारे पास आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी, चौबीस बटे सात। अगला क्वेश्चन है, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई 21 मीटर, 12 मीटर और 16 मीटर है। उस कमरे में रखी जाने वाली सबसे बड़ी रॉड की लंबाई क्या है? आप मुझे बताइए, ये क्या है? एक घनाभ है, घनाभ यानी क्यूबॉइड। इसमें क्या होती है? लंबाई, और ये क्या होती है इसकी चौड़ाई, और ये क्या होती है इसकी ऊंचाई। जब भी इसमें बोले कि सबसे बड़ी रो, रोड कितनी लंबी रखी जा सकती है तो हम क्या निकालते हैं इसका? विकर्ण यानी डायगोनल। तो घनाभ का विकर्ण, घनाभ का डायगोनल क्या होता है? विकर्ण बराबर होता है under root L square plus B square plus H square. तो एल की वैल्यू कितनी है? 21 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर प्लस 16 का स्क्वायर। तो यहाँ पे आएगा चार सौ इकतालीस प्लस बारह का स्क्वायर क्या होता है? एक सौ चौवालीस प्लस सोलह का स्क्वायर क्या होता है? दो सौ छप्पन। एक और चार पाँच और छः ग्यारह को एक, चार और एक पाँच और चार नौ, नौ और पाँच चौदह, यहाँ पे पाँच और एक छः और दो आठ, आठ सौ इकचालीस रूट आठ सौ इकचालीस, और ये किसका स्क्वायर है? उनतीस का, ऑप्शन नंबर फोर।
अगला क्वेश्चन है, नीचे दिया गया रेखा आरेख पांच विभिन्न उत्पादों P1, P2, P3, P4 और P5 पर एक कंपनी के लाभ प्रतिशत को दर्शाता है। ये आरेख क्या दर्शा रहा है? प्रॉफिट परसेंट, ठीक है। उत्पाद P3, उत्पाद P3 का राजस्व इतने रुपए है, इसका जो टोटल राजस्व है वो कितना है? इतना रुपए है, ठीक है। उत्पाद P3 का व्यय क्या होगा? इसका जो व्यय है, मान लीजिए इसका एक्सपेंस कितना था? हंड्रेड था, और इसका जो टोटल रेवेन्यू है, टोटल राजस्व कितना है, इसको प्रॉफिट कितने का हुआ है? सत्ताईस का। तो इसका टोटल जो रेवेन्यू होगा वो कितना होगा? एक सौ सत्ताईस। यहाँ पे आपको टोटल रेवेन्यू दे रखा है, तो एक सौ सत्ताईस की वैल्यू क्या है? अड़तीस हज़ार एक सौ। यहाँ से एक की वैल्यू क्या होगी? अड़तीस हज़ार एक सौ अपॉन में एक सौ सत्ताईस, इससे ये कटेगा तीन यानी तीन सौ बार, तो सौ की वैल्यू क्या होगी? तीन सौ गुणा सौ बराबर कितना होगा? तीस हज़ार, ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आप देखिए चार का भाग, चार में अगर मैं दो का भाग दूं कितना आएगा दो, और चार में से दो माइनस करूं कितना आएगा चार। तो इसको अब यहाँ से हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी आ गई है चार। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, पाँच दूना दस और एक ग्यारह बटे दो माइनस चार तिया बारह और एक तेरह, तेरह बटे चार और प्लस में क्या है चार। अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे, चार चौको सोलह, सोलह और तेरह कितना होगा उनतीस बटे चार, और ये है माइनस का, और यहाँ पे ग्यारह बटे दो, इनका एलसीएम आएगा फोर, दो दूना चार यानी ग्यारह दूना बाईस, और यहाँ पे चार एकम चार यानी उनतीस एकम उनतीस। इसमें से इसको माइनस करूँ तो कितना आएगा माइनस सात बटे चार, ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन है, यदि सोनू 20 मीटर पर सेकंड की गति से कार चला रहा है तो कितने समय में सोनू 936 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। सोनू की जो स्पीड है वो क्या है 20 मीटर पर सेकेंड, और आपको आंसर किसमें दिया है हावर में, तो इसको आपको बदलना पड़ेगा किलोमीटर पर हावर में। तो इसमें बदलने के लिए हम क्या करते हैं, इसको इंटू करते हैं अट्ठारह बटे पाँच से, तो पाँच से एक कटेगा चार बार और अट्ठारह चौको बहत्तर किलोमीटर पर हावर। इसकी स्पीड क्या है बहत्तर किलोमीटर पर हावर, और डिस्टेंस आपको दे रखी है 936 किलोमीटर, और टाइम बराबर क्या होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड बराबर नौ सौ छत्तीस बटे बहत्तर, बहत्तर से एक कटेगा एक बार, और यहाँ पे आपका बचेगा छः, छः तो उतर क्या आएगा यहाँ पे बचेगा आपका एक, और यहाँ पे तिरानवे में से अगर मैं बहत्तर माइनस करूँ तो एक और दो यहाँ पे छः, और इसमें डिवाइड होगा तीन बार, तीन दूना छः, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अनिल, दीपक और दिनेश एक साथ पैंतीस दिनों में एक कार्य को पूर्ण करते हैं। अनिल और दिनेश एक साथ साठ दिनों में कार्य पूरा करते हैं। दीपक अकेले कितने दिनों में उसी कार्य को पूरा करेगा? यहाँ पे अनिल प्लस यहाँ पे है दीपक को मैं डी से डिनोट कर रहा हूँ और प्लस दिनेश को मैं डी आई से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है। ये तीनों मिलकर करते हैं पैंतीस दिन में। उसके बाद है अनिल और दिनेश, अनिल प्लस दिनेश, ये दोनों मिलकर करते हैं साठ दिन में। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनका एलसीएम निकालते हैं। अगर मैं पैंतीस को देखूं तो पैंतीस के फैक्टर क्या होंगे, सात गुणा पाँच, और साठ को मैं देखूं तो इसके गुणा गुणनखंड क्या होंगे, पाँच गुणा बारह। यहाँ से कॉमन क्या है, पाँच, तो इस इनका एलसीएम आएगा पाँच गुणा सात गुणा बारह, तो इसको हम ऐसे ही रख लेते हैं, पाँच गुणा सात गुणा बारह।
अब यहाँ पे आप देखिए, अगर मैं इससे इसको डिवाइड करूँ तो बारह पंजे बारह पंजे साठ, साठ से साठ कट गया, कितना बचा सात, तो इसकी एफिशिएंसी आएगी सात। और अगर मैं इससे डिवाइड करूँ तो सात गुणा पाँच कितना होता है पैंतीस, और पैंतीस से पैंतीस कट जाएगा, कितना बचेगा बारह, तो इसकी एफिशिएंसी आएगी बारह। इसका मतलब इन तीनों की एफिशिएंसी कितनी है बारह, और इन दोनों की, इसकी और इसकी एफिशिएंसी कितनी है सात, तो इसकी कितनी बचेगी बारह में से सात गया पाँच। तो ये है दीपक की एफिशिएंसी। अगर मैं दीपक की एफिशिएंसी से इसको डिवाइड कर दूं, पाँच गुणा सात गुणा बारह को, दीपक की एफिशिएंसी कितनी है पाँच, पाँच से पाँच कट गया, बारह सत्ता चौरासी, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, चलिए क्वेश्चन को पढ़िए। नीचे दिए गए दंड आलेख में सात प्रकार की विभिन्न मिठाइयाँ दी गई हैं, ठीक है, को बनाने में उपयोग की गई चीनी की मात्रा को दर्शाया गया है। इसमें चीनी की मात्रा को दर्शाया गया है, जिसे मिठाई के कुल वजन के प्रतिशत के रूप में दर्शाया गया है। मिठाई एस फोर का कुल वजन इतना है, तो एस फोर में उपयोग की जाने वाली चीनी की मात्रा कितनी है? तो चीनी की मात्रा का प्रतिशत यहाँ पे दे रखा है, और एस फोर क्या है, ये वाला है। एस फोर में कुल वजन कितना है डेढ़ सौ, और चीनी की वैल्यू कितनी है अट्ठारह प्रतिशत, तो गुणा अट्ठारह अपॉन में हंड्रेड, इससे ये तीन बार, इससे ये दो बार, पचास से तीन बार, पचास से दो बार, दो से नौ बार, और नौ तिया सत्ताईस, ऑप्शन नंबर टू, सत्ताईस किलो चीनी इसमें होगी। अगला क्वेश्चन है, एक बैग में एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्कों के मूल्य चार सौ बीस रुपये हैं। एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्कों के की संख्या आठ अनुपात एक अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो बैग में पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या क्या होगी? यहाँ पे लिखिए एक रुपये, एक रुपये, यहाँ पे दो रुपये, यहाँ पे पाँच रुपये। इनका जो रेशियो है वो क्या है आठ अनुपात एक अनुपात पाँच, तो इसको मैं लिख सकता हूँ आठ एक्स, इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स और इसको मैं लिख सकता हूँ पाँच एक्स। अब यहाँ पे अगर मैं टोटल रुपए निकालूँ तो आठ एकम आठ एक्स प्लस यहाँ पे होगा दो गुणा एक्स क्या होगा दो एक्स, ये रेशियो में है, ठीक है, और यहाँ पे होगा पाँच गुणा पाँच यानी पच्चीस एक्स। तो टोटल रुपए क्या होंगे आठ और दो दस और पच्चीस कितना होगा पैंतीस एक्स। तो रुपयों की टोटल संख्या कितनी है पैंतीस एक्स और वास्तव में कितनी है चार सौ बीस रुपये। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आएगी पैंतीस से घटेगा पैंतीस से कम पैंतीस और पैंतीस दूना सत्तर यानी बारह। एक्स की वैल्यू कितनी है बारह। अब इसने पूछा है बैग में पाँच रुपये के कितने सिक्के होंगे, तो सिक्कों की संख्या क्या है, ये सिक्कों की संख्या है, सिक्कों की संख्या, और ये क्या है रुपयों की ये क्या है? रुपए हैं, ठीक है। तो सिक्कों की संख्या में पाँच रुपये वाले जो सिक्के हैं वो क्या हैं? ये हैं। और x की वैल्यू कितनी है? बारह। तो बारह गुणा पाँच क्या होगा? बारह गुणा पाँच बराबर साठ, ऑप्शन नंबर डी। तो पाँच रुपए के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? साठ होगी। अगला क्वेश्चन है, बाईस छात्रों के समूह का औसत वजन एक किलो बढ़ जाता है जब शिक्षक का वजन भी शामिल होता है। यदि बाईस छात्रों के समूह का प्रारंभिक औसत वजन इकतीस किलोग्राम था तो शिक्षक का वजन क्या था? प्रारंभिक जो औसत था, बाईस छात्रों का जो औसत था, बाईस छात्रों के वजन का जो औसत था वो कितना था? इकतीस था। इनका योग क्या होगा? बाईस छात्रों के औसत वजन का योग क्या होगा? इकतीस गुणा बाईस बराबर क्या हो जाएगा? बाईस एकम बाईस, बाईस तिया छियासठ और दो अड़सठ। तो इतना इनकी आयु, इनके वजन का योग हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इनके साथ एक टीचर भी ऐड होता है, तो टोटल संख्या कितनी हो गई है? तेईस। और औसत वजन जो है एक किलो से बढ़ जाता है। पहले औसत कितना था? इकतीस था, और अब कितना हो गया है? बत्तीस हो गया है। अगर मैं इन दोनों का योग, इनका योग निकालूं, तेईस, तेईस व्यक्तियों का मैं अगर औसत वजन का योग निकालूं तो कितना आएगा? तेईस गुणा बत्तीस बराबर क्या होगा? तेईस दूना छियालीस, तेईस तिया उनहत्तर और चार कितना होगा? तिहत्तर। तो सात सौ छत्तीस। अब तेईस लोगों का योग, लोगों के वजन का योग कितना है? इतना, और बाईस का कितना है? इतना। तो टीचर का क्या होगा? इन दोनों का डिफरेंस। तो छः सौ अड़सठ अगर मैं, छः सौ बयासी अगर मैं इसमें से माइनस करूं तो यहाँ बचेगा चार, यहाँ बचेगा पाँच, तो चौवन किलोग्राम इसका वजन हो जाएगा। किसका? टीचर का। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको रेशियो दे रखा है यू रेशियो वी बराबर कितना है? चार अनुपात सात। उसके बाद वी रेशियो डब्ल्यू कितना है? नौ अनुपात सात। तो इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ नौ अनुपात सात। अगर मैं इन तीनों का रेशियो निकालूं तो इसका गुणा करते हैं यहाँ पे, इसका यहाँ पे और इसका यहाँ पे, तो इनका रेशियो आएगा नौ चौको छत्तीस और सात नमा तिरसठ और सात सत्ता उनपचास। अब यहाँ से आगे इसने पूछा है इफ़ यू बराबर बहत्तर, अगर यू की वैल्यू बहत्तर है तो इसको मैं किससे गुणा करूं? दो से, छत्तीस गुना बहत्तर। तो इसने पूछा है डब्लू की वैल्यू क्या होगी? डब्लू क्या है? उनपचास। तो इसको भी मुझे दो से गुणा करना पड़ेगा, ठीक है। छत्तीस दूना बहत्तर तो उनपचास दूना अट्ठानबे, ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन है पी क्यू से चालीस प्रतिशत कम है तो क्यू पी से कितना प्रतिशत अधिक होगा? यहाँ पे पी, यहाँ पे क्यू, पी जो है क्यू से चालीस परसेंट कम है। मान लीजिए क्यू कितना है? हंड्रेड है, तो पी कितना होगा? चालीस परसेंट कम यानी साठ होगा। अब इसने पूछा है क्यू पी से कितना ज़्यादा है, तो क्यू पी से कितना ज़्यादा है?
सौ कितना ज़्यादा है? साठ से चालीस। और ज़्यादा हम किस पे निकालेंगे? पी पे, अपॉन में हंड्रेड इंटू कर देंगे। सौ से एक जीरो से एक जीरो कट गया। यहाँ पे दो से एक कटेगा तीन बार, दो से एक कटेगा दो यानी बीस यानी दो सौ बार, तो दो सौ बटे तीन, इसका मतलब है छियासठ दशमलव छः छः परसेंट, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए रेखा आरेख, दिया गया रेखा आरेख किसी देश के लिए लगातार पाँच वर्षों के लिए आयात के अनुपात को दर्शाता है, आयात और निर्यात के अनुपात को दर्शाता है। Y one, Y two, Y four और वाई फाइव। यदि वाई थ्री का निर्यात इतना इतना करोड़ हो तो वाई थ्री के आयात में आयात क्या होगा? तो ये है आपका इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का रेशियो, आयात और इंपोर्ट मतलब आयात और निर्यात का रेशियो, ठीक है। और ये आपको दे रखा है पॉइंट में, और हमें किसका पूछा है? वाई थ्री का। तो वाई थ्री में क्या है? एक दशमलव एक। अगर मैं इसका पॉइंट यहाँ से हटाऊं तो यहाँ पे इंटू करना पड़ेगा दस से और नीचे भी इंटू करना पड़ेगा दस से, तो ये हो जाएगा ऊपर ग्यारह, नीचे आपका होगा दस। अब ये क्या दे रखा है हमें? निर्यात। निर्यात कितना है? पैंतीस हज़ार। निर्यात क्या है यहाँ पे? दस। इसका मतलब दस की वैल्यू है पैंतीस हज़ार, एक की वैल्यू होगी पैंतीस हज़ार बटे दस, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो ग्यारह की वैल्यू क्या होगी? ग्यारह की वैल्यू होगी पैंतीस हज़ार गुणा में, सॉरी पैंतीस सौ गुणा ग्यारह, पैंतीस सौ गुणा ग्यारह, तो ग्यारह जीरो को जीरो, ग्यारह जीरो को जीरो, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह तिया तैंतीस और पाँच अड़तीस, अड़तीस हज़ार पाँच सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह प्रतिशत की छूट देने के बाद एक वस्तु को इतने रुपए में बेचा जाता है, लेख का या वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? मान लीजिए वस्तु का अंकित मूल्य क्या था? सौ रुपये था, ठीक है। पंद्रह प्रतिशत की छूट दी, ये एमपी कितना है? सौ रुपये, तो एसपी कितना हो गया इसका? पंद्रह प्रतिशत की छूट देने के बाद पिचासी रुपये। यहाँ पे आप देखिए अगर मैं इनका रेशो निकालूं तो ये कटेगा पाँच से बीस बार और पाँच से ये कटेगा सत्रह बार। हमें वैल्यू दे रखी है, छूट देने के बाद वस्तु का मूल्य कितना होता है? इतना होता है। इसका मतलब सत्रह की वैल्यू कितनी है? सैंतालीस सतहत्तर। एक की वैल्यू क्या होगी? सैंतालीस सतहत्तर बटे सत्रह। सत्रह से एक कटेगा सत्रह दूना चौंतीस, यहाँ पे तेरह और सात यानी एक सौ छत, एक सौ सैंतीस, सत्रह अट्ठा एक सौ छत्तीस, यहाँ पे बचेगा एक, उतर के आएगा सात, सत्रह एकम सत्रह, दो सौ इक्यासी। एक की वैल्यू कितनी है? दो सौ इक्यासी। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? बीस की। तो बीस बराबर क्या होगा? दो सौ इक्यासी गुणा बीस यानी जीरो, दो एकम दो, दो अट्ठा सोलह, दो दूना चार और एक पाँच, पाँच हज़ार छः सौ बीस, ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है। तो पहले मैं इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देखिए, अगर मैं दस में से एक माइनस कर दूँ कितना आएगा, नौ। चलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं, ठीक है। आपके पास पहला क्या है, दस तिया तीस और एक इकतीस बटे तीन भागा यहाँ पे है पाँच बटे तीन गुणा में आपका है दस में से अगर मैं एक माइनस कर दूं कितना बचेगा, नौ, और प्लस में क्या होगा, चौदह भागा का मतलब अपॉन में थ्री। आगे इसको आप सॉल्व कीजिए, पहले इसको सॉल्व कीजिए, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और चौदह कितना होगा, इकचालीस बटे तीन, और यहाँ पे है इंटू, यहाँ पे आएगा इकतीस बटे तीन। जब भी हम भाग करते हैं तो क्या होता है, पहली वाली फ्रैक्शन को सेम रखते हैं और दूसरी वाली को उल्टा कर देते हैं। तीन बटे पाँच, तीन से तीन कट जाएगा और यहाँ पे आप देखिए इकतीस, इकतीस गुणा इकचालीस अपॉन में कितना है, पाँच तिया पंद्रह। अब इन दोनों को गुणा कीजिए, इकचालीस गुणा इकतीस कितना होगा, इकचालीस, तीन एकम तीन, तीन चौको बारह, यहाँ पे आएगा एक सात दो एक अपॉन में पंद्रह। अब मैं इसको पंद्रह से अगर डिवाइड करूँ तो पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, यहाँ बचेगा सात एक, पंद्रह चौको साठ, यहाँ बचेगा ग्यारह बटे पंद्रह, तो चौरासी सही ग्यारह बटे पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो वस्तुओं की कीमत क्रमशः तीन अनुपात दो के अनुपात में है। पहली वस्तु की कीमत में चालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई और दूसरी वस्तु की कीमत में एक्स परसेंट की कमी हुई है। यदि दो वस्तुओं की कीमत का नया अनुपात सात अनुपात तीन है तो एक्स का मान क्या होगा? तो इसको मैं लिखता हूँ तीन एक्स अपॉन में टू एक्स, ठीक है। ये पहली वस्तु और ये दूसरी वस्तु। पहली वस्तु में क्या होता है, चालीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो इसको मैं लिखूंगा एक सौ चालीस बटे सौ, और दूसरी वस्तु में क्या होता है, एक्स परसेंट की कमी होती है, तो इसको मैं लिखूंगा सौ माइनस एक्स। इसमें सौ में हमने क्या ऐड किया, चालीस, और यहाँ पे सौ में से हम एक्स माइनस कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से ये सौ जाएगा ऊपर, इसका मतलब इस सौ से ये सौ कट जाएगा और बराबर इनका अनुपात क्या होता है, सात बटे तीन। तो यहाँ से आप देखिए तीन एक्स से एक्स भी यहाँ पे कट गया है, ऊपर आपका आया है तीन गुणा एक सौ चालीस और नीचे आपका है दो गुणा सौ ऋण एक्स बराबर क्या है, सात बटे तीन। अब अगर मैं इनको पक्षांतर करूं तो ये जाएगा यहाँ पे तीन गुणा तीन गुणा एक सौ चालीस और बराबर होगा दो गुणा सात गुणा सौ ऋण एक्स। सात दूना चौदह, चौदह से ये कटेगा दस बार, तो ये हो जाएगा तीन तीन नौ और गुणा दस कितना होगा, नब्बे बराबर होगा सौ ऋण एक्स। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स बराबर हो जाएगा इस x को लेके जाता हूँ मैं यहाँ पे, x बराबर होगा 100 और ये 90 जाएगा यहाँ पे, बराबर क्या होगा 10, तो 10 परसेंट की कमी इसमें की जाती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन है, एक गेंदबाज ने लगातार 15 मैचों में इतने विकेट लिए हैं, दी गई जानकारी का बहुलक ज्ञात कीजिए। इसका आपको मोड निकालना है। मोड का मतलब है कि कौन सा नंबर ज़्यादा बार आया है। तो यहाँ पे आप देखिए कौन सा ज़्यादा बार आया है, यहाँ पे एक दो तीन दो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले आप इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में रखेंगे, आरोही या अवरोही क्रम में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मनीष ने दो सौ पच्चीस रुपये प्रति पुस्तक की दर से पुस्तकें खरीदी और उन्हें एक सौ बासठ रुपये प्रति पुस्तक की दर से बेचा। सात किताबें बेचने पर कितनी हानि होगी? भाई एक पुस्तक का जो सीपी है वो कितना है दो सौ पच्चीस रुपये और उसका एसपी कितना है एक सौ बासठ रुपये। क्रय मूल्य कितना है 225 और विक्रय मूल्य कितना है एक सौ बासठ रुपये। तो उसको लॉस कितने का होगा? लॉस बराबर होता है सीपी माइनस एसपी। लॉस कितने का होगा? 225 में से एक सौ बासठ अगर मैं माइनस करूं तो कितना आएगा तीन, यहाँ बचेगा छः, तिरसठ रुपये की उसको हानि हो रही है। किस पे? एक पुस्तक पे। एक पुस्तक पे इतने की हानि, और कितने पुस्तक पे पूछा है? सात पुस्तकों पे पूछा है, ठीक है। तो सात पुस्तकों पे कितने की हानि होगी? तिरसठ गुणा सात, सात तिया इक्कीस, सात छक्का बयालीस, बयालीस और दो चौवालीस, ऑप्शन नंबर ए। ये था SSC gd का previous year, previous year paper. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए साइनिंग आउट।